Hello children, how are you? This is Deepti singh and I hope you all are fine and happy at your home. चलिए तो आज हम लोग को क्या पढ़ना है? Chapter number five, my parents sent me to the store. This is your poem. So poem को तो एंजॉय करके पढ़ना है, मज़ा आएगा और लर्न भी होनी चाहिए। सेकेंड क्लास आप बहुत अच्छा काम करते हैं, जितने बच्चे पढ़ते हैं बहुत अच्छा पढ़ते हैं। तो मैं होप करती हूँ, मैं आशा करती हूँ कि आप लोग ये वाला चैप्टर भी, ये वाली पोएम भी बहुत अच्छे से लर्न करके सेंड करने वाले हैं। तो पहले राइटर देखिए, राइटर का मतलब क्या होता है, जो इसको लिखता है। तो पोएम है, पोएम को लिखने वाले क्या कहलाते हैं, पोएट। क्या कहलाते हैं, पोएट। इस इनके पोएट कौन से हैं, केन नेस्बिट। ये अभी भी हैं और ये एक अमेरिकन पोएट हैं, ये बच्चों के लिए लिखते हैं। तो इनको पोएट लॉरिएट भी बनाया गया अमेरिका में, किसके द्वारा, पोइट्री फाउंडेशन के थ्रू। बच्चों के, बच्चों के क्या हैं, बच्चों वाले, बच्चों के लिए लिखने वाले पोएट हैं। अब आप यहाँ देखिए, एक बच्चा है, ये सेकंड क्लास का बच्चा कौन सा है, अंशुल है कि परी है, कौन है पता नहीं है ना। ये पैरट है, ये रैट है, रैट जैसा एक और होता है ना, होता है ना। और पैरट जिसकी पूंछ लंबी होती है, छोटा सा जो पैरट होता है उसको पैराकीट भी बोलते हैं। मंकी भी है, वाह। और ये देखिए स्क्वेरल दिखाई दे रही है, और, और, और डॉग भी है, पिग टाइप का कोई भी दिख रहा है ना, ये छोटी सी टेल वाला पिग, और ये टॉर्टस भी है। चलिए हम पढ़ते हैं इसमें क्या है। अंशुल, परी या फिर जो भी बच्चे हैं ना, वो बहुत इंजॉय करते हैं, मज़ा आता है मुझे, बहुत अच्छे बच्चे लगते हैं मुझे ये। न्यू वर्ड्स, लोफ का मतलब होता है जो ब्रेड होती है, ब्रेड मतलब जिसके टुकड़े कर सकें, जैसे पाव देखा होगा ना आपने, लोफ का मतलब होता है एक बड़ी ब्रेड होती है जिसके पीसेस कर सकते हैं। इंस्टीड मतलब बजाय, हैमस्टर एक छोटा सा एनिमल होता है, मोंगूज देखा होगा आप लोगों ने, क्या बोलते हैं देखिए, सॉरी मोंगूज नेवला होता है, हैमस्टर छोटा सा एनिमल होता है जिसको जैसे हम लोग पेट एनिमल होते हैं ना, डॉग वगैरह ऐसे। क्रेजी मतलब पागल होना, वाग मतलब भौंकना, चेज मतलब पीछा करना। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी पोयम को। बच्चा क्या कह रहा है, बच्चा कह रहा है my parents sent me to the store to buy a loaf of bread. मेरे पेरेंट्स ने मुझे भेजा कहाँ, स्टोर पर, to buy a loaf of bread. क्या खरीदने, ब्रेड का पीस खरीदने, buy a loaf of bread, loaf of bread खरीदने, ब्रेड खरीदने के लिए, ठीक है। कहाँ भेजा, स्टोर पर। I came home with puppy and a parakeet instead. लेकिन मैं आया किसके साथ, पपी लेके आया और पैराकीट लेके आया, बजाय मतलब ब्रेड लेके नहीं आया, क्या लेके आ गया, मैं पैराकीट और पपी को लेके आ गया। I came home with a cavy. ये क्या होता है, पिग टाइप का एक वो होता है एनिमल, गुनी पिग कहते हैं जैसे cavy, okay. I came home with a cavy, a hamster, एक छोटा सा एनिमल होता है and a cat and a turtle and a lizard and a friendly little rat और एक रैट के साथ। मतलब देखिए puppy parakeet cavy hamster cat turtle lizard और रैट। अब इनके अलावा और देखिए I also had a monkey monkey भी लाया मोंगूज भी लाया माउस भी लाया। Those animals went crazy when I brought them in the house मैं इन सबको जब लेके आया तो ये सब क्रेज़ी हो गए, पागल हो गए, चिल्लाने लगे जब मैं इनको अपने घर पर लेके आया। They barked and yelped and hissed and chased my family out the door ये भौंके, येल्प किया, हिस किया मतलब जब गुस्से में हिस करते ना पी, पीछा किया, मेरी फैमिली गेट से बाहर हो गई। My parents never let me do the shopping any more मेरे पेरेंट्स ने फिर कभी भी मुझे शॉपिंग के लिए नहीं भेजा। मतलब ये बच्चा है ना, इस बच्चे को भेजा कहाँ? स्टोर पर। क्या ख़रीदने? लोफ ऑफ़ ब्रेड ख़रीदने। लोफ ऑफ़ ब्रेड लेकिन ये किसको लेके आ गया? Puppy parakeet cavy hamster cat turtle lizard rat mongoose monkey mouse. और इन्होंने फिर भी क्या किया, जब वो घर पे आ गए तो क्रेज़ी हो गए। कौन? ये सब लोग, एनिमल्स, पक्षी। ये मतलब बाग किया, क्या क्या किया इन लोगों ने? बार्क, येल्प्ड, हिज्ड, चेज्ड और मेरी जो फैमिली थी उसको घर से बाहर कर दिया। फिर मेरे पेरेंट्स ने मुझे कभी भी शॉपिंग के लिए नहीं भेजा। तो आपको समझ में आ गया होगा आज आपका होमवर्क क्या है। आज आपको क्या करना है, जितने भी इस पोएम में एनिमल्स के या फिर कोई बर्ड के नाम दिए हैं वो आपको लर्न करके बताना है और आपको ये याद करना है। My parents sent me to the store, poem का नाम, ठीक। और क्या याद करना है, ये spelling Ken Nesbitt. Ken Nesbitt कौन है? अमेरिकन पोइट हैं जो बच्चों के लिए लिखते हैं। इन, इनकी मैं आपको एक शेयर करूँगी लिंक, तो आप सुनिएगा। ओके, आज के लिए इतना ही। कल हम इसको रिसाइट करेंगे पोएम को, उसमें मैं समझाऊंगी नहीं, समझा दिया ना आज, अब मैं कल समझाऊंगी नहीं और रिसाइट करके बताऊंगी कि आपको कैसे इसको रीडिंग करनी है, कैसे इसको पढ़ना है, कैसे इसको गाने गा के सिंगिंग मोड में आपको याद करना है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you.